Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि कंपनी काम क्या करती है। तो देखिए, जो कॉर्न स्टार्च के डेरिवेटिव्स होते हैं, soya derivatives, food ingredients, sorry feed ingredients, cotton yarn और एडिबल ऑयल, ये कंपनी बनाने का काम करती है। और मेजरली ये जो कंपनी के प्रोडक्ट्स है ये फार्मास्यूटिकल और फीड इंडस्ट्री में यूज किए जाते हैं। तो देखिए, कंपनी का मेन काम क्या है? तो देखिए, कंपनी एग्रो प्रोसेसिंग का ये कंपनी काम करती है। और देखिए, ये जो कॉटन स्टार्च यानी कि जो मक्की का आटा होता है, तो इसकी अगर हम बात करेंगे, इसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड हमें ग्लोबली बढ़ती हुई नज़र आ रही है। और इंडिया की अगर हम बात करेंगे, सबसे ज़्यादा अगर जो कॉटन स्टार्च यानी कि जो मक्की के आटे का अगर सबसे ज़्यादा कोई अगर कोई हाईएस्ट एक्सपोर्टर अगर कोई कंट्री है तो वो हमारी कंट्री है। और पिछले एक साल में हमने सिक्स टाइम्स की ग्रोथ एक्सपोर्ट के नंबर में देखी है, अगर हम कॉटन स्टार्च के डेरिवेटिव के एक्सपोर्ट की अगर हम बात करें तो। देखिए, लगभग 5,800 करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप है। तेरह के पी रेशियो पे ये कंपनी ट्रेड कर रही है, जबकि इंडस्ट्री का पी ट्वेंटी सिक्स का यानी कि 50% डिस्काउंट पे हमें ये स्टॉक ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। अगर आरओसी के नंबर्स की बात करेंगे तो 27.8% का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड का नंबर है और 22.7% का हमें आरओई का नंबर भी कंपनी का नजर आता है। तो देखा जाए तो रिटर्न रेशियोज कंपनी के काफ़ी अच्छे हैं। अगर प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करेंगे तो ये नंबर 3.10 टाइम पे है। तो ये नंबर भी अगर ओवरऑल अगर हम देखेंगे तो इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव हमें नज़र नहीं आता है। अगर डेट की बात करेंगे तो 122 करोड़ का कंपनी के ऊपर डेट है। तो देखिए, लगभग 4000 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू ये कंपनी एक साल में करती है, तो वहाँ पे 122 करोड़ के डेट पे मेरे ख्याल से वहाँ पे कोई भी इश्यूज नहीं होंगे। अगर डिविडेंड यील्ड की बात करेंगे तो 0.24% का डिविडेंड यील्ड है, तो डिविडेंड यील्ड का नंबर हमें यहाँ पे काफ़ी कम नज़र आता है। अगर इंटरेस्ट कवरेज रेशियो की बात करेंगे तो 99 टाइम्स का यहाँ पे जितना इंटरेस्ट कंपनी को पे करना है उसका company 99 times operating profit generate कर रही है, वहाँ पे इंटरेस्ट से रिलेटेड भी हमें कोई इश्यूज नज़र नहीं आते हैं। तो वैल्यूएशन पैरामीटर्स पे हमें ये कंपनी अच्छी नज़र आती है। तो अब अगर हम पिछले चार साल के फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखिए, यहाँ पे जो रेवेन्यू के नंबर थे वो अराउंड 15 परसेंटेज से हमें बढ़ते हुए नजर आए थे, लेकिन जो नेट प्रॉफिट का नंबर था वो 10 से 11 परसेंटेज से ही हमें ग्रो होता हुआ नजर आया था। और वहाँ पे 1920 में रेवेन्यू के नंबर्स कम हो गए और वहाँ पे जो प्रॉफिटेबिलिटी वाले नंबर्स थे वो भी हमें कम होते हुए नजर आए थे।
लेकिन अगर हम पिछले साल यानी कि 2021 में अगर हम देखेंगे, जहाँ पे मैंने आपको शुरुआत में ही बोला है कि जो एक्सपोर्ट की डिमांड है यानी कि ग्लोबली इनका जो कॉटन स्टैच का डेरिवेटिव है उसकी डिमांड काफ़ी बड़ी है और उसकी वजह से रेवेन्यू ग्रोथ हमें यहाँ पे काफ़ी फिनोमिनल देखने को मिला है। ऑलमोस्ट अगर हम देखेंगे 900 करोड़ से रेवेन्यू का नंबर कंपनी का बढ़ा है और प्रॉफिटेबिलिटी की अगर हम बात करेंगे अराउंड 180 टू 190 करोड़ के नेट प्रॉफिट के जो नंबर्स हैं वो हमें यहाँ पे बढ़ते हुए नजर आए हैं। और यहाँ पे 1920 के कंपैरिजन में नेट प्रॉफिट का नंबर पिछले साल डबल हुआ है। तो पिछले साल अगर हम देखेंगे तो ये ईयर काफ़ी अच्छा रहा है, लेकिन पिछले कुछ क्वार्टर्स से, क्योंकि ये जो नंबर है ये मार्च 2021 तक जो कंपनी का परफॉर्मेंस था वही हमें यहाँ पे इंडिकेशन दे रहे हैं। तो ये देखिए मार्च 2021 तक अगर हम देखेंगे और ये कंपनी का काफ़ी अच्छा क्वार्टर था। मार्च 2021 में कंपनी ने 1677 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था और वो कंपनी के एक हाईएस्ट रेवेन्यू वाला क्वार्टर कंपनी का वो रहा था। अगर प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो वहाँ पे कंपनी ने 118 करोड़ का नेट प्रॉफिट भी जनरेट किया था। लेकिन उसके बाद अगर हम देखेंगे तो कोविड की सेकंड वेव आ गई थी तो वहाँ पे थोड़े रेवेन्यू के नंबर्स पे इफेक्ट पड़ा था, लेकिन नेट प्रॉफिट के जो मार्जिन है उस पर इतना इफेक्ट नहीं पड़ा था। क्योंकि देखिए लगभग 600 करोड़ से यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू का नंबर कम हुआ था, लेकिन जो नेट प्रॉफिट का नंबर था वो हमें 4 करोड़ से ही कम होता हुआ नजर आया था। उसके बाद अगर हम देखेंगे तो फिर उसके बाद में जो कॉस्ट वगैरह यहाँ पे इश्यूज हो गए थे तो वहाँ पे रेवेन्यू का नंबर बढ़ा था और लेकिन जो प्रॉफिटेबिलिटी थी वो हमें 11 करोड़ से कम होती हुई नजर आई थी। लेकिन उसके बाद में पिछले क्वार्टर में अगर हम देखेंगे तो रेवेन्यू का नंबर बढ़ा है, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी के नंबर्स हमें इतने अच्छे तरीके से ग्रो होते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। तो देखिए जो नॉर्मली अगर हम देखेंगे तो पूरी फूड इंडस्ट्री में जो इन्फ्लेशन हमने देखा है तो उस इन्फ्लेशन की वजह से खास करके ये जो एडिबल ऑयल्स वगैरह है तो वहाँ पे जो इन्फ्लेशन हुआ है और उसकी वजह से ये इफेक्ट हमें पड़ता हुआ नजर आया है। तो ऑल ओवर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे सिर्फ ये जो मोमेंटम अगर हम देखेंगे पिछले साल हमें देखने को मिला है, बाकी अभी जो जून से लेके अगर हम दिसंबर 2021 तक देखेंगे तो वहाँ पे कंपनी ने कुछ इतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। लेकिन जो डिमांड हमें देखने को मिल रही है और उस पॉइंट ऑफ व्यू से रेवेन्यू के नंबर काफ़ी फिनोमिनल है। अभी जो इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम हमें देखने को मिल रही है <coughs> तो अगले 4-5 महीने में अगर वो प्रॉब्लम हमें सॉल्व होती हुई नज़र आती है तो वहाँ पे डेफिनेटली ये जो लगभग 103 105 करोड़ के नेट प्रॉफिट के नंबर्स हैं ये लगभग 120 से 130 करोड़ के लगभग हमें जाते हुए नज़र आ सकते हैं।
अब अगर हम यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करेंगे तो देखिए पिछले मार्च 2020 में यहाँ पे कंपनी के जो प्रमोटर्स थे उन्होंने 63.76 से 63.81 परसेंट की अपनी होल्डिंग की थी। वहाँ पे अगले क्वार्टर में फिर उन्होंने अपना थोड़ा स्टेक बढ़ाया था, फिर उसके बाद में अगले क्वार्टर में भी उन्होंने अपना स्टेक बढ़ाया था और उसके बाद से अगर हम देखेंगे तो उन्होंने अपने यहाँ पे कोई भी होल्डिंग चेंज नहीं की है। अगर हम बात करेंगे बाकी एफ आई एच की, तो एफ आई एच ने यहाँ पे लगातार अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, बस पिछले क्वार्टर में थोड़ी सी होल्डिंग हमें यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर्स की कम होती हुई नजर आई है। और अगर हम डी I H की बात करेंगे तो डी I H ने मार्च 2021 में अपनी होल्डिंग को कम किया था और वहाँ से अगर हम देखेंगे तो ऑलमोस्ट हमें कांस्टेंट होल्डिंग यहाँ पे डी I H की देखने को मिलती है। लेकिन अगर हम देखेंगे तो पिछले दो साल से ऑलमोस्ट अगर हम देखेंगे तो 30 परसेंट से ज़्यादा की जो होल्डिंग है वो हमें यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स यानी कि जो जनरल पब्लिक है उसके पास ही हमें नज़र आती है। तो ये थोड़ा रिस्की है और इसीलिए ये 12 से 15 के पी रेशियो पे ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, क्योंकि देखिए अगर आप में ज़्यादा मतलब अगर रिटेल इन्वेस्टर्स के पास शेयर है तो यानी कि मार्केट में शेयर्स काफ़ी ज़्यादा फ्लोट हो रहे हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर उतनी डिमांड ही नहीं होगी तो उतना प्रीमियम वैल्यूएशन नहीं मिलेगा। तो डेफिनेटली इसी की वजह से ये स्टॉक 10 से 15 के पी रेशियो पे ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पर अगर हम पीयर कंपैरिजन करेंगे तो देखिए जो मेन जो दो बड़ी कंपनीज की अगर हम बात करेंगे तो देखिए अडानी विलमार और रुचि सोया इंडस्ट्री, तो देखिए इन दोनों की एक अलग ब्रांड इमेज है, तो डेफिनेटली मार्केट वहाँ पे एक प्रीमियम वैल्यूएशन देगा। अगर हम रुचि सोया की बात करेंगे तो वहाँ पे इतना ज़्यादा वैल्यूएशन के इश्यूज नहीं है, लगभग 30-35 का पी रेशियो में नजर आता है। लेकिन जो अडानी विलमार की अगर हम बात करेंगे तो अराउंड 75 के पी रेशियो पे अडानी विलमार का स्टॉक ट्रेड कर रहा है। बाकी अगर हम देखेंगे तो बाकी छोटी मोटी कंपनीज है तो वो मेरे ख्याल से वहाँ पे हमने ज़्यादा वॉच नहीं करना चाहिए। तो देखिए हाँ अडानी विलमार की अगर हम बात करेंगे तो क्यों प्रीमियम वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है, क्योंकि देखिए इनका जो फॉर्च्यून जो इनका ब्रांड है उसकी ब्रांड वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है। तो एक इनटेंजिबल वैल्यू की अगर हम बात करते हैं जो हमें बैलेंस शीट में देखने को नहीं मिलती है तो वो काफ़ी ज़्यादा है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मार्केट इतना प्रीमियम वैल्यूएशन दे रहा है और वहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर्स और डी का इन्वॉल्वमेंट भी हमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। तो देखिए 251 पे गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट का स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है और पिछले आ, कुछ ट्रेडिंग सेशन में इसने 265 का ऑल टाइम हाई बनाया, तो यानी कि अराउंड 4 से 5 परसेंट ही अपने ऑल टाइम हाई से ये स्टॉक अभी नीचे ट्रेड कर रहा है। तो देखिए जो लगातार रिपोर्ट्स आ रही हैं कि जो मेज के एक्सपोर्ट है यानी कि जो मक्की के आटे की जो एक्सपोर्ट है वो लगातार ग्रो हो रही है और काफ़ी ज़्यादा डिमांड हमें ग्लोबली देखने को मिल रहा है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो गुजरात अंबुजा को वहाँ पे काफ़ी अच्छा बेनिफिट हो सकता है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो एक long term point of view से अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वैल्यूएशन आपके साइड में, क्योंकि वैल्यूएशन पैरामीटर्स पे हमें यहाँ पे कोई इशू नजर नहीं आते।
अगर 10 से 15 का पी रेशियो है, अगर एक अच्छी काइंड ऑफ ग्रोथ यानी कि 15 से 20 परसेंट के अर्निंग ग्रोथ अगर हमें यहाँ पे इस कंपनी में देखने को मिलती है तो वहाँ पे मार्केट 25 से 30 का पी रेशियो भी स्टॉक को दे सकता है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है तो डेफिनेटली आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। वैल्यूएशन पैरामीटर्स पे स्टॉक यहाँ पे काफ़ी अच्छा नजर आता है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.